तुम ये सोचते हो, लेकिन तुम सिर्फ ये सोचते नहीं हो या सिर्फ ये डिजायर नहीं करते, तुम समझना चाहते हो कि इसको मैं कैसे हासिल करूं, इसको मैं कैसे हासिल करूं, कैसे मैं अपने जीवन में लाऊं, कैसे इसको समझूं कि ये जो सुंदर माया वाली चीज़ है ये मेरे कब्जे में आ जाए, ये मेरे को कभी तंग ना कर सके, ये मेरे को कभी दर्द ना दे सके। नमस्ते एवरीवन, क्या चल रहा है? किसी नेक सब्सक्राइबर ने एक दिन ये सवाल पूछा था यूट्यूब के कमेंट्स में कि what is the root principle of being a man, आदमी की एग्जिस्टेंस का फंडामेंटल प्रिंसिपल क्या है? मैंने बोला बहन चोत, ये तो बहुत खतरनाक सवाल पूछ लिया है बंदे ने, ये तो यूट्यूब के लायक नहीं है, इसको तो लेक्चर ही बनाना पड़ेगा फ्री मैन पे। तो माफ़ करो मेरे मुंह से गाली निकली, बट वो इसलिए क्योंकि आप में से कुछ लोग जो शायद मेरा प्यार के ऊपर एक छोटा सा डिस्कोर्स के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, मैंने उसके लिए एक बियर मारी थी क्योंकि वो इतना सुंदर टॉपिक था, तो I wanted to raise a toast to that. तो माफ़ करो अगर मुंह से थोड़ी सी फिसल फिसल फिसलट हो रही है <laughs> लेकिन root principle of being a man क्या है, सीधा उस पर आते हैं। मेरे हिसाब से root principle of being a man is understanding, sense banana, decode करना, प्रॉब्लम सॉल्व करना। क्योंकि जब तक आदमी ज़िंदगी में प्रॉब्लम सॉल्व करता रहता है तब तक उसको लगता है कि वो कुछ है और वो लायक है। अब क्या होता है कि प्रॉब्लम्स जो सॉल्व करने वाली होती हैं वो उसको बहुत बाद में समझ में आता है जो सॉल्व करने लायक है, और वो पहले सिर्फ जो आकर्षण वाली चीज़ें होती हैं उनकी तरफ भागता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये रूट प्रिंसिपल प्ले आउट कैसे करता है एक आदमी के जीवन में। क्योंकि आदमी के लिए it is understanding and औरत के लिए मेरे हिसाब से इट इज़ एक्सपीरियंसिंग. औरत एक्सपीरियंस करे बिना अंडरस्टैंड करे उसको फ़र्क नहीं पड़ता, उसको वो इमोशनल रोलर कोस्टर राइड करना है, और आदमी को समझना है कि बहनचोद ये काम कैसे करता है। ठीक है, तो सबसे पहले तीन स्टेजेस में आप इस प्रिंसिपल को ब्रेक डाउन कर सकते हो, क्योंकि ये ज़िंदगी भर इनहेरेंट रहता है एक मर्द की ज़िंदगी में कि मुझे समझना है। क्या समझना है? सबसे पहले आता है स्टेज तुम्हारा प्यूबर्टी का, जहाँ पे तुम्हारे प्यूब्स <laughs> में इतनी एक्साइटमेंट क्यों हो रही है और तुम्हारे प्यूब्स इतने आकर्षित क्यों हो रहे हैं दूसरे जेंडर की तरफ, वो सुंदर यंग लड़कियों की तरफ जो स्कूल में है और वो भी प्यूबर्टी एंटर कर रही हैं और उनका शेप और फॉर्म बदल रहा है और वो तुम्हें एनामर करती हैं। तुम दिन भर उनके बारे में सोचते रहते हो कि भाई ये क्या चीज़ है यार, मेरे को तो ये चाहिए, तुम ये सोचते हो। लेकिन तुम सिर्फ ये सोचते नहीं हो या सिर्फ ये डिज़ायर नहीं करते, तुम समझना चाहते हो कि इसको मैं कैसे हासिल करूं, इसको मैं कैसे हासिल करूं, कैसे मैं अपने जीवन में लाऊं, कैसे इसको समझूं कि ये जो सुंदर माया वाली चीज़ है ये मेरे कब्जे में आ जाए, ये मेरे को कभी तंग ना कर सके, ये मेरे को कभी दर्द ना दे सके, ये मुझसे दूर ना हो। और फिर तुम उसके ऊपर बहुत ज़्यादा एफर्ट, एनर्जी लगाते हो। लौंडे झूठ बोलते हैं, लौंडे पिकअप लाइंस मारते हैं, लौंडे माँ बाप से ज़्यादा मांगते हैं ताकि एक ज़्यादा अच्छी बाइक हो या ज़्यादा अच्छे कपड़े हों ताकि वो इम्प्रेस हो पाए। और उस हिसाब से उन्हें लगता है कि वो उसे समझने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि वो उसको समझने की कोशिश नहीं कर रहे, वो बेसिकली उस माया के जाल में और ज़्यादा गहरा गिरते हैं। ठीक है, तो ये पहला स्टेज होता है अंडरस्टैंडिंग के प्रिंसिपल का इन एक्शन, क्योंकि उसके पहले तो हम बच्चे होते हैं। लड़का लड़की में उतना फर्क नहीं होता जब वो बच्चे होते हैं, जब वो नादान होते हैं, जब वो इनोसेंट होते हैं, उनके लिए सब कुछ नया है, उनके लिए सब कुछ एक अनुभव है, एक एक्सपीरियंस है। There is no old, there is no repetition, there is no pattern जो उन्होंने ऑलरेडी देखा हो, सब कुछ नया है। तो वो क्यूरियस होते हैं, भूखे होते हैं। लेकिन जब ये मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जीज स्प्राउट अप करती हैं प्यूबर्टी के टाइम पे और अपना एम्फेसिस एग्जर्ट करती हैं, तब उन दोनों का ध्यान एक दूसरे की तरफ आता है। लड़कियां कोशिश करती हैं मैं कैसे सबसे आकर्षित लड़की बन जाऊं बाकियों में से, और लड़के सोचते हैं कैसे मैं हर लड़की को आकर्षित कर लूं अपनी तरफ। ये पहला स्टेज होता है। नेक्स्ट आता है वो वाला स्टेज जब आदमी समझता है कि यार मोस्ट ऑफ द आदमियों के लिए ये होता है कि यार ये लड़कियां तो भाव नहीं दे रही बहन चोद, मैं क्या करूँ। <laughs> तो ओके, मेरे को शायद कैसे टाइप के लड़कों के पास जा रही हैं, अच्छा इनके पास पैसा है, इनके पास पावर है, इनके पास स्टेटस है, ये चाहिए मुझे, ये चाहिए, इससे मेरे को वो मिल जाएगा, इससे मेरी वो वाली ज़रूरत पूरी होगी। तो वो उम्र का आने लगता है, फिर उसको ये मायावादी दुनिया और ज़्यादा खींच लेती है अपने अंदर। तो मायावादी दुनिया में जीतने के लिए उसको और ज़्यादा मटीरियली सक्सेस चाहिए। तो फिर वो सोचता है कि ये मैं मटीरियल सक्सेस कैसे पाऊँ, पैसे कमाने हैं, कौन सा करियर लूँ, इंजीनियर बनना है, आईआईटी जाना है दूसरे जमूरों की तरह। <laughs> और बस फिर वो उस पर्टिकुलर चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करता है, कैसे मैं और पैसा बनाऊं, कैसे मैं और सक्सेसफुल हूं, कैसे मैं ऊपर चढ़ूं।